सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 17 मार्च के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। देखिए हमारा पहला प्रश्न क्या है, हाल ही में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा 16 मार्च को। तो भारत में हर साल 16 मार्च को नेशनल वैक्सीनेशन डे के रूप में मनाया जाता है। उद्देश्य क्या है? पूरे भारत में टीकाकरण के महत्व को बताना। इसे पहली बार, अ, 1995 में मनाया गया था और इस बार की थीम क्या है? वैक्सीन वर्क फॉर ऑल। तो याद रखना, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब होता है? 16 मार्च को होता है। देखो मार्च के सारे इंपॉर्टेंट डेज एक बार फिर से मैं आपको रिवाइज कराऊंगा। उससे पहले दो प्रश्नों का जवाब आप दोगे। डीएनए आधारित पहली वैक्सीन लगाने वाला देश कौन सा बना? तो आंसर होगा भारत, और उस वैक्सीन का नाम है जाइकोव डी, जिसे बनाया जाइडस कैडिला ने। अब एक प्रश्न का उत्तर आप दो, प्लांट बेस्ड यानी कि प्लांट आधारित पहली वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा बना था? मार्च के इंपॉर्टेंट डेज की बात करते हैं तो देखो 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया, 1 मार्च को ही शून्य भेदभाव दिवस, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे मनाया, 2 मार्च को सिविल लेखा दिवस, सिविल अकाउंट्स डे, 3 मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, विश्व वन्यजीव दिवस, 3 मार्च को वर्ल्ड हियरिंग डे, 4 मार्च को विश्व मोटापा दिवस, वर्ल्ड ओबेसिटी डे, 4 मार्च को ही राष्ट्र सुरक्षा दिवस, 7 मार्च को जन औषधि दिवस, 7 मार्च को ही विश्व टेनिस दिवस मनाया, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया, इंटरनेशनल वुमेन डे, 9 मार्च को धूम्रपान निषेध दिवस मनाया, 10 मार्च को वर्ल्ड किडनी डे, 10 मार्च को ही अंतर्राष्ट्रीय महिला न्याय दिवस, इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन्स जज के रूप में मनाया। 14 मार्च को हमने अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया, जिसे पाई डे भी बोलते हैं। 14 मार्च को ही नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्य दिवस मनाया और 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे मनाया। तो मार्च के सारे इंपॉर्टेंट डेज आपको याद होने चाहिए। बढ़ते आगे। और हाँ देखिए, मार्च का महीना चल रहा है, जनवरी हो गया आपका, फरवरी हो गया। जनवरी और फरवरी के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है विद थीम, उसका एक सेपरेट वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है। अगर वो आपने अभी तक नहीं देखा तो देख लीजिएगा। फरवरी का तो अभी 2-3 दिन पहले ही डाला था। और मैं आपको बता दूं, अगर पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हो तो अभी फरवरी के जितने भी टॉपिक वाइज हमारे Current Affairs हैं उसके वीडियोस अपलोड होना स्टार्ट हो चुके हैं। जनवरी के तो सारे हम कर ही चुके हैं, आपने देख भी लिए होंगे उम्मीद करूंगा। फरवरी के अभी तक 3 पार्ट आ चुके हैं। एक तो डेज वाला आ गया, फरवरी के सारे इंपॉर्टेंट डेज आ गए उसमें। अभी कल अपॉइंटमेंट्स का आ गया था, फरवरी में जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स आपने पढ़े हैं उसका वीडियो अपलोड हो गया। और एक और आ गया था, अ, जो भी चीज़ें पहली बार हुई है देश विदेश में, भारत में जो भी चीज़ें पहली बार हुई है उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बने हैं वो सारे क्वेश्चंस का एक सेपरेट वीडियो बना करके अपलोड कर दिया गया। आज देखते हैं आज कौन सा टॉपिक बनता है। तो इस तरह से धीरे धीरे सारे आपके टॉपिक्स कवर हो जाएंगे। तो वीडियोस को रेगुलर देखते रहें और क्विज लगाते रहें। और अगर ये सीरीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे सपोर्ट भी करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना और लाइक करना मत भूलना। अभी हम बढ़ते आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में पंजाब के नए मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? इन्होंने शपथ ले ली है, इनका नाम है भगवंत मान। तो भगवंत मान ये पंजाब के मुख्यमंत्री बन गए हैं और ये किस पार्टी के हैं? आम आदमी पार्टी के। और अभी इन्होंने जो बोले सोनिहाल और भारत माता की जय का नारा लगाते हुए शपथ ग्रहण समारोह में शामिल हुए ये और अपना भाषण इनकलाब जिंदाबाद के साथ समाप्त किया। किनका स्थान लेंगे अब ये? चरणजीत सिंह चन्नी का स्थान लेंगे। अच्छा, रंजीत नाथ कौन है? कल पढ़ा था, ऑयल इंडिया लिमिटेड के सीएमडी बने थे। विनीत जोशी सीबीएसई के चेयरमैन हैं और शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित जेएनयू की पहली महिला वाइस चांसलर ये बनी है। लेकिन यहाँ तो बात पंजाब की है, तो ये रहा मैप में पंजाब, कैपिटल इसकी क्या है? चंडीगढ़ है। और आप जानते हो देश का सबसे ऊंचा एयर प्यूरिफायर टावर कहाँ पे लगाया गया था? चंडीगढ़ में ही। और चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन को five star eat right station का सर्टिफिकेट भी मिला था और ऐसा होने वाला ये पांचवा रेलवे स्टेशन बना था। और चंडीगढ़ की ही है हरनाज संधू, जिन्होंने सत्तरवीं मिस यूनिवर्स का खिताब जीता है। यहाँ के अब मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? भगवंत मान सिंह। गवर्नर कौन है? बनवारी लाल पुरोहित, जिन्होंने इनको शपथ दिलाई। अच्छा, पंजाब में जो मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम है उसका नाम किसके नाम पे रख दिया गया था? बलबीर सिंह सीनियर के नाम पे। और अभी पंजाब ने जगन्नाथ रथ यात्रा को राज्य उत्सव घोषित किया है। पंजाब में पहले एक योजना चलती थी मिशन लाल लकीर के नाम से, जिसका नाम बदल के अभी मेरा घर मेरा नाम योजना कर दिया गया। अभी पंजाब ने स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए I am Punjab innovation mission Punjab पहल को शुरू किया। पंजाब ने कोरोना टीकाकरण अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था सोनू सूद को। अच्छा, पंजाब का मार्शल आर्ट कौन सा है? गतका है, गतका। उसके अलावा आपको याद होगा पंजाब ग्लोबल कोवैक्स अलायंस में शामिल होने वाला पहला भारतीय राज्य भी बना था। और पंजाब का भी तेईसवां जिला कौन सा बना? मलेरकोटला बना है, संगरूर जिले से अलग होकर के। और अभी पंजाब ने आशीर्वाद योजना के तहत जो सहायता राशि दी जाती है उसको इक्कीस हजार रुपये से बढ़ाकर इक्यावन हजार रुपये कर दिया गया। ये जो आशीर्वाद योजना है, पहले इसका नाम शगुन योजना हुआ करता था। इसमें गरीब परिवार की बेटी को उसकी शादी के वक्त सहायता राशि दी जाती है जो अब इक्यावन हजार रुपये है। होला मोहल्ला त्योहार यहाँ पे मनाया जाता है। अच्छा, पंजाब का राजकीय जलीय जीव किसे घोषित किया गया था? ब्यास नदी में पाए जाने वाली सिंधु डॉल्फिन को। तो ये सब ध्यान रखेंगे आप, बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में ऑस्कर 2022 में किस भारतीय डॉक्यूमेंट्री को सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र फीचर श्रेणी में नामांकित किया गया? तो आंसर होगा राइटिंग विद फायर। तो दलितों के नेतृत्व वाले सर्व महिला समाचार पत्र खबर लहरिया के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री है ये, इसका नाम है राइटिंग विद द फायर, जो कि अभी ऑस्कर में नॉमिनेट होने वाली पहली भारतीय डॉक्यूमेंट्री बन गई है।
आपको बता दूं, पिछले साल इस डॉक्यूमेंट्री ने सनडांस फिल्म फेस्टिवल में ऑडियंस और ज्यूरी अवार्ड जीता था। इसके निर्माता रिंटू थॉमस हैं और डायरेक्टर हैं सुष्मिता घोष। अच्छा, ये डॉक्यूमेंट्री जिस न्यूज़पेपर के ऊपर बनी है, खबर लहरिया उसका नाम है। ये शुरू होता है मई 2002 में, चित्रकूट यूपी में इसकी स्थापना हुई थी। ये एक समाचार पत्र है। और आपने अभी जनवरी महीने में पढ़ा होगा कि किन दो भारतीय फिल्मों को ऑस्कर में शॉर्टलिस्ट किया गया था, तो आंसर होगा मरक्कर और जय भीम नाम की मूवी को। और इस बार ये ऑस्कर का कौन सा संस्करण है? नाइन्टी फोर्थ नंबर का। चलो आप तो मुझे बताओ, अभी हमने पढ़ा था पिचहत्तरवें नंबर का बाफ्ता फिल्म अवार्ड्स 2022। इसमें चार चीजें याद रखनी है। बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है किसे? The power of the dog को। और इसके जो डायरेक्टर हैं उनको बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला, उनका नाम है जेन कैम्पियन। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है विल स्मिथ को किंग रिचर्ड नाम की मूवी के लिए। और बेस्ट एक्ट्रेस रही हैं जोआन स्कैनलॉन आफ्टर लव नाम की मूवी के लिए। उसके अलावा अभी फरवरी महीने में हमने पढ़ा था दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 की घोषणा हुई थी। उसमें बेस्ट एक्टर रहे थे रणवीर सिंह 83 मूवी के लिए, 83 नाम की मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस रही थी कृति सेनन मिमी नाम की मूवी के लिए। और बेस्ट डायरेक्टर रहे थे केन घोष। और फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड उसमें किसको मिला था? पुष्पा द राइज को। और बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था शेरशाह को। उसके अलावा sixty seventh national film awards भी हमने पढ़े थे, उसमें बेस्ट हिंदी फिल्म रही छिछोरे, बेस्ट एक्टर रहे थे मनोज बाजपेयी और धनुष, और बेस्ट एक्ट्रेस थी कंगना रनौत। और इक्यावनवा दादा साहब फाल्के अवार्ड मिला था रजनीकांत को। अच्छा, यहाँ तो हम ऑस्कर की बात कर रहे हैं ना, तो पिछले साल जो ऑस्कर थे वो उसका नाइन्टी थर्ड नंबर का एडिशन था, उसके बता दो आप तो आंसर क्या होंगे। जैसे कि बेस्ट फिल्म कौन सी रही थी? नोमैडलैंड। बेस्ट एक्टर कौन थे? Anthony Hopkins the father movie के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस थी फ्रांसिस मैकडॉर्मेंड नोमैडलैंड मूवी के लिए। और बेस्ट डायरेक्टर थी क्लोए झाओ नोमैडलैंड मूवी के लिए। तो ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, कई बार मैं आपको रिपीट करा चुका हूं। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, भारत का पहला वर्ल्ड पीस सेंटर ये कहां पे स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा गुरुग्राम में। तो शांति के राजदूत जैनाचार्य डॉक्टर लोकेश जी ये अहिंसा विश्व भारती संगठन हरियाणा के गुरुग्राम में भारत का पहला विश्व शांति केंद्र स्थापित करेंगे। ये दुनिया में शांति और सद्भाव की स्थापना के लिए काम करेगा। यहाँ सबके लिए शांति शिक्षा के कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे और ये लोगों के मानसिक, भावनात्मक और चरित्र विकास के लिए समर्पित होगा। अच्छा, गुरुग्राम से आप क्या पॉइंट लिंक कर सकते हो? चलिए उससे पहले मेरे कुछ प्रश्नों का उत्तर दीजिए। पहले तो बताइए सबसे सिंपल प्रश्न, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो आप कहोगे गुरुग्राम में है। मैं पूछूंगा भारत का पहला ग्रीन एटीएम कहां पे स्थापित किया गया? आप कहोगे गुरुग्राम में। मैंने कहा भारत का पहला हेली हब किस शहर में स्थापित किया जाएगा? आप कहोगे गुरुग्राम में।
मैंने कहा भारत का पहला मत्स्य पालन व्यवसाय इंक्यूबेटर ये कहां पे लॉन्च किया गया? आप कहोगे गुरुग्राम में। मैं पूछूंगा गुरुग्राम की पहली महिला पुलिस आयुक्त कौन बनी थी? कला रामचंद्रन बनी थी। और अभी गुरुग्राम के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? आंसर होगा तनिष्का कोटिया को। यहां से भी प्रश्न बन सकता है, तनिष्का कोटिया का संबंध किस खेल से है? तो आंसर होगा शतरंज से, चेस से। अच्छा चलिए आप मुझे बताइए स्टेच्यू ऑफ पीस ये कहां पर स्थित है? इसके साथ ये भी बता दो स्टेच्यू ऑफ इक्वलिटी कहां पर है और स्टेच्यू ऑफ यूनिटी ये कहां पर है? आप बताइए, हम बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए फिडे शतरंज ओलंपियाड 2022 का आयोजन ये कहां पे होगा? तो आंसर होगा चेन्नई में। तो फिडे शतरंज ओलंपियाड 2022 इसका आयोजन ये भारत में होगा, ये याद रखना। और भारत में भी कहां पर? चेन्नई में। एक्चुअली में इसे तो पहले रशिया में होना था, लेकिन आप जानते हो यूक्रेन में आक्रमण करने के बाद उस पर काफ़ी सारे प्रतिबंध लगा दिए गए और जो खेल आयोजन वहां पे होने वाले थे उनको भी कैंसिल कर दिया गया। तो अब ये भारत में होगा, भारत में भी कहाँ पे? चेन्नई में, ये आपको याद रखना है। और आपको बता दूं फिडे ये वर्ल्ड वाइड चेस को रेगुलेट करने वाली बॉडी है फिडे, जिसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा लुजेन स्विट्जरलैंड में। इसकी स्थापना होती है 1927 में और स्थापना के बाद ये पहली बार है जब भारत इसको होस्ट करेगा। ये इस साल जुलाई अगस्त के महीने में हो सकता है। अच्छा चलो आप तो मेरे एक दो सिंपल सिंपल प्रश्न का उत्तर दे दो। World number one chess player हैं मैग्नस कार्लसन, जो कि नॉर्वे से हैं, आप सभी जानते हो। उनको हराने वाले अभी सबसे युवा खिलाड़ी कौन बने थे? तो आंसर होगा आर प्रज्ञानंदन। और अभी भारत की तेईसवीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी? प्रियंका नुटक्की, यह आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा की है। और वैसे भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? एस विजयलक्ष्मी है। भारत के पहले पुरुषों में पहले ग्रैंड मास्टर कौन है? विश्वनाथ आनंद है। उनकी ऑटोबायोग्राफी है माइंड मास्टर। उन्होंने ही 1991-92 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीता था, जिसको अब आप मेजर ध्यानचंद पुरस्कार कहते हो। उसमें पुरस्कार राशि भी बढ़ गई, साढ़े सात लाख रुपए से बढ़ के पच्चीस लाख हो गई है। और अभी सेवेंटी थर्ड नंबर के पुरुषों में ग्रैंड मास्टर कौन बने? भरत सुब्रमण्यम, जो कि चेन्नई से हैं। उसके अलावा अगर पूछे कि दुनिया में सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन है? अभिमन्यु मिश्रा है। और भारत में सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन है? डी गुकेश हैं, जो कि दुनिया में तीसरे सबसे युवा हैं। अच्छा बताओ, भारत में पहली बार चेस एकेडमी ये कहाँ पे खुलेगी? भुवनेश्वर में। और चेस डे कब मनाते हैं? 20 जुलाई को मनाते हैं। और ये आपका चेस बोर्ड हो गया। दो तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। टोटल नंबर ऑफ ये जो खांचे दिख रहे हैं, बॉक्स दिख रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स ये कितने हैं? 64 है। और टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स पूछेंगे तो आंसर होगा 204। तो ये सब पॉइंट्स याद रखना आप, बढ़ते आगे। अच्छा फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य या यूनियन टेरिटरी सरकार ने ई ऑटो पंजीकरण और खरीद के लिए माई ईवी पोर्टल को लॉन्च किया, तो आंसर होगा दिल्ली। तो अभी दिल्ली सरकार ने दिल्ली में इलेक्ट्रिक ऑटो की खरीद और रजिस्ट्रेशन के लिए एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है माई ईवी। और दिल्ली सरकार ने कहा कि जो भी ई ऑटो की खरीद करेगा उसे पाँच प्रतिशत का अनुदान भी दिया जाएगा। चलिए आप तो ये बताइए, अभी ये दिसंबर 2021 में ही हमने पढ़ा था कि इलेक्ट्रिक व्हीकल पंजीकृत यानी कि रजिस्ट्रेशन के मामले में कौन सा राज्य टॉप पर रहा था, तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश। और इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी किसको कहते हैं? गुजरात के केवड़िया को। ये भारत की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी है। यहीं पे आपको पता है स्टेच्यू ऑफ यूनिटी है, यानी कि सरदार पटेल जी की स्टेच्यू है। किस द्वीप पर है? साधु बेट द्वीप पर है। किस नदी के किनारे है? नर्मदा नदी के किनारे है। वास्तुकार कौन है? राम वी सुतार। और अगर पूछे कि दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन कहां पे स्थापित किया गया? हिमाचल प्रदेश के काजा में। और भारत का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन कहां पे खुला? गुरुग्राम में। बाकी बात दिल्ली की भी है। दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल है। अच्छा आप तो ये बताओ, भारत का पहला ई वेस्ट इको पार्क ये कहां पे खुलेगा? तो आंसर होगा दिल्ली में। अभी दिल्ली पुलिस ने उन्नति नाम से एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च किया था। राकेश अस्थाना यहाँ के पुलिस कमिश्नर हैं। और दिल्ली गवर्नमेंट ने देश के मेट्रो अभियान का ब्रांड एम्बेसडर बनाया था सोनू सूद को। और देश का पहला स्मोक टावर ये कहाँ पे लगा? दिल्ली में। अभी दिल्ली सरकार ने पेंशन के वितरण की पूरी प्रक्रिया को डिजिटल कर दिया है। अच्छा ये बताओ, भारतीय रेलवे कहाँ पर सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी स्थापित करेगा? किशनगंज दिल्ली में। और अभी स्मार्ट कार्ड सशस्त्र लाइसेंस यानी कि आर्म्स लाइसेंस जारी करने वाली देश की पहली पुलिस भी बनी थी दिल्ली पुलिस। उसके अलावा अभी प्रो कबड्डी लीग 2022 का खिताब किसने जीता? दबंग दिल्ली ने तो जीता है पटना पायरेट्स को हरा करके। ये इसका आठवां संस्करण था। तो ये सारे पॉइंट आप ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल में किस राज्य ने देश की पहली मेडिकल सिटी का नाम इंद्रायणी मेडिसिटी घोषित किया? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो अभी महाराष्ट्र सरकार ने बजट के दौरान कहा कि देश की पहली मेडिकल सिटी इंद्रायणी मेडिसिटी ये पुणे में स्थापित की जाएगी। तो इंद्रायणी मेडिसिटी में अस्पताल, चिकित्सा अनुसंधान केंद्र, फार्मास्यूटिकल निर्माण, वेलनेस और फिजियोथेरेपी के केंद्र होंगे। मतलब ये देश का पहला ऐसा शहर होने वाला है जहां पर सभी उपचार एक ही स्थान पर उपलब्ध होंगे। ये है इंद्रायणी मेडिसिटी जो कि स्थापित की जाएगी महाराष्ट्र के पुणे में। अब बात यहाँ पे महाराष्ट्र की है, ये रहा मैप में महाराष्ट्र, कैपिटल क्या है इसकी? मुंबई है। और मुंबई से आपको याद रखना है कि 2023 में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति सत्र की मेजबानी करेगा मुंबई। और भारत की पहली वाटर टैक्सी सेवा का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? मुंबई में। और बुलेट ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चलेगी? मुंबई से अहमदाबाद तक चलेगी। और बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन कहाँ पे तैयार हो रहा है? सूरत में। अभी टॉम टॉम इंडेक्स आया था जिसमें बताया था कि सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर कौन सा है भारत का, तो मुंबई है, जो कि विश्व में पांचवें नंबर पर है।
और पूरे विश्व में सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर टर्की का इस्तानबुल है। अच्छा, देश का पहला ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर ये कहाँ पे शुरू हुआ था? मुंबई में। और मुंबई किस द्वीप पर स्थित है? सालसेट द्वीप पर। किस नदी के मुहाने? उल्हास नदी। और मुंबई के साथ में दो दर्रे मैंने आपको बताए थे, एक है थालघाट दर्रा जो कि मुंबई को नासिक से जोड़ता है, दूसरा है भोरघाट दर्रा जो कि मुंबई को पुणे से जोड़ता है। बाकी यहाँ के मुख्यमंत्री बन गए उद्धव ठाकरे, गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी, चीफ जस्टिस है दीपांकर दत्त। उसके अलावा याद रखना जो महाराष्ट्र है ये कृषि निर्यात नीति बनाने वाला पहला राज्य भी बना था। और अभी महाराष्ट्र एक ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था वाला भारत का पहला राज्य बनने जा रहा है। और महाराष्ट्र सरकार ने कैंसर की रोकथाम के लिए होप एक्सप्रेस शुरू करने की घोषणा की थी। तो ये सारे पॉइंट आप यहाँ से याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। चलिए बताइए अभी हाल ही में Soli Sorabjee life and times नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा अभिनव चंद्रचूड़ ने। तो ये जो बुक है ना, ये सोली सोराबजी की जीवनी है। और वे कौन थे? वे भारत के पूर्व अटॉर्नी जनरल थे। अब एक प्रश्न तो आपका यहीं पर रेडी हो गया कि वर्तमान में भारत के अटॉर्नी जनरल कौन है और सॉलिसिटर जनरल कौन है, ये याद हो तो ये भी बताओ। और अभी ये जो सोली सोराबजी हैं, इनकी जीवनी है ये Soli Sorabjee life and times, और इसको किसने लिखा है? अभिनव चंद्रचूड़ ने लिखा है। बाकी देखो अभी तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन, उनकी भी जीवनी आई आत्मकथा, जिसको क्या कहते हैं? उंगलिंग ओरुवन। उसके अलावा कुछ और मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि यूनाइटेड नेशन के पूर्व सेक्रेटरी जनरल थे बान की मून, उनकी आत्मकथा है, उसका नाम है resolved uniting nation in a divided world. Suresh Raina की है believe what life and cricket taught me. Sonu Sood की है I am no Messiah. Neena Gupta जो एक्ट्रेस हैं उनकी है सच कहूँ तो। पंद्रहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष हैं एन के सिंह, उनकी है portraits of power. Vishwanath Anand की माइंड मास्टर है। और रतन टाटा जी की जीवनी भी आने वाली है जिसका नाम है Ratan and Tata the authorised biography, उसको लिखा है डॉक्टर थॉमस मैथ्यू ने। और सुभाष चंद्र बोस के ऊपर एक बुक लिखी है चंद्रचूर घोष ने, बुक का नाम है Bose the untold story of an inconvenient nationalist. और रविंद्रनाथ टैगोर जी के ऊपर भी एक बुक लिखी गई है, किसने लिखी? उमा दास गुप्ता ने, जिसका नाम है a history of Sriniketan Rabindranath Tagore pioneering work in rural construction. तो ये सारी बुकों के नाम आपको याद रखने हैं। मैंने अभी आपसे एक प्रश्न पूछा था, वर्तमान में हमारे अटॉर्नी जनरल कौन है और सॉलिसिटर जनरल कौन है? तो अटॉर्नी जनरल पंद्रहवें नंबर के हैं के के वेणुगोपाल, सॉलिसिटर जनरल है तुषार मेहता। बढ़ते हैं आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में भारत का डिजिटल वाटर बैंक एक्वेरियम ये कहाँ पे लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा बंगलुरु में। तो भारत का पहला डिजिटल वाटर बैंक जिसका नाम है एक्वेरियम, ये बंगलुरु में लॉन्च किया गया है, जो बेहतर जल प्रबंधन के उद्देश्य से एक अभिनव पहल है। इसका जो गठन है ये एक्वा क्राफ्ट ग्रुप वेंचर के द्वारा किया गया। अब बंगलुरु जो कि कैपिटल है कर्नाटक की, तो ये रहा मैप में कर्नाटक, कैपिटल बंगलुरु हो गई। यहीं पे आपको इन्फोसिस का हेडक्वार्टर मिलेगा, विप्रो का हेडक्वार्टर मिलेगा, हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड का मिलेगा, इसरो का हेडक्वार्टर मिलेगा, सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया इसी को कहा जाता है। मुख्यमंत्री कौन है? बसवराज बोम्मई है और गवर्नर है थावरचंद गहलोत। अच्छा, जोग जलप्रपात वाटरफॉल जिसे गरसप्पा जलप्रपात भी कहते हैं, ये आपको मिलेगा कर्नाटक में ही शरावती नदी पे। और बंगलुरु में ही एक साइबर सुरक्षा केंद्र शुरू करेगा आईबीएम। आईबीएम ने मैसूर में एक क्लाइंट इनोवेशन सेंटर भी लॉन्च किया था इससे पहले। अभी कर्नाटक के बेलगांव में भारत और जापान के बीच में एक एक्सरसाइज भी हुआ था जिसका नाम है धर्मा गार्जियन। और बताओ, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021 को किसने जीता? तमिलनाडु ने कर्नाटक को हरा करके। उसके अलावा कर्नाटक ने बंगलुरु में अपनी तरह का पहला पशु कल्याण वॉर रूम भी शुरू किया। भारत का पहला चंदन संग्रहालय कर्नाटक के मैसूर में स्थापित किया गया। और कर्नाटक का इकतीसवां जिला कौन सा बनेगा? विजयनगर। अलमाटी बांध आपको यहीं पे मिलेगा कृष्णा नदी पर। कृष्णराज सागर बांध भी यहीं मिलेगा कावेरी नदी पर। भारत की पहली तट रक्षक अकादमी कोस्ट गार्ड एकेडमी ये मंगलुरु में स्थापित की जाएगी। और कर्नाटक सरकार ने देश की पहली इंटीग्रेटेड एयर एम्बुलेंस सर्विस को भी शुरू किया था। अच्छा, भारत का पहला खिलौना निर्माण समूह टॉय मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर ये कहाँ पे बनेगा? कर्नाटक में। तो ये सारे पॉइंट आप ध्यान रखना, बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति जिनका नाम था रुपिया बवेजानी बांदा, इनका निधन हो गया? तो आंसर होगा जाम्बिया। तो जाम्बिया के पूर्व राष्ट्रपति थे ये रुपिया, रुपिया बवेजानी बांदा, इनका निधन हो गया। वे जाम्बिया के चौथे राष्ट्रपति रहे थे। उनका कार्यकाल था 2008 से लेकर 2011 तक, लेकिन अभी इनका निधन हो गया। बात जाम्बिया की है तो अफ्रीकी देश है ये। ये रहा मैप में जाम्बिया, कैपिटल लुसाका है, करेंसी है जाम्बियन क्वाचा। और वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट कौन है? हाकेंडे हिचिलेमा। बढ़ते आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य की पूर्व राज्यपाल रही कुमुदबेन मणिशंकर जोशी का निधन हो गया? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश के पूर्व राज्यपाल थी ये कुमुदबेन मणिशंकर जोशी, इनका भी निधन हो गया। वे 88 वर्ष की थी और ये 1985 से 1990 तक आंध्र प्रदेश के राज्यपाल रही थी। और आपको बता दूं, वे शारदा मुखर्जी के बाद राज्य की दूसरी महिला राज्यपाल थी। नाम था इनका कुमुदबेन मणिशंकर जोशी। तो इनका नाम ध्यान रखना। बढ़ते आगे।
फिर बताइए, अभी हाल ही में किस कंपनी ने भारत का पहला प्राथमिक बाजार निवेश मंच वन अप को लॉन्च किया? तो आंसर होगा आईआईएफएल सिक्योरिटीज लिमिटेड। तो अभी आईआईएफएल सिक्योरिटीज लिमिटेड ने देश का पहला प्राइमरी मार्केट इन्वेस्टमेंट प्लेटफॉर्म, जिसका नाम रखा है वन अप, इसको लॉन्च किया है, जिसके जरिए आईपीओ और गोल्ड बॉन्ड्स वगैरह वगैरह में आप आसानी से निवेश कर सकोगे। मतलब ये चौबीसों घंटे सातों दिन खुला रहेगा, यानी कि किसी भी वक्त आईपीओ के लिए आप इसमें आवेदन कर सकोगे। और यूजर आईपीओ का live subscription, live status, experts view, listing की स्थिति, कंपनी की वित्तीय स्थिति जानने के लिए मतलब कई कई अलग अलग तरह की वेबसाइट्स का सहारा लेते हैं, लेकिन इस प्लेटफॉर्म पर आपको ये सब चीज़ें यहीं पे मिल जाएगी, आपको कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा इनका कहना है। तो आप तो याद रखो, भारत का पहला प्राथमिक बाजार निवेश मंच वन अप को किसने लॉन्च किया? आईआईएफएल सिक्योरिटीज लिमिटेड ने। अब हम बात कर लेते हैं कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। और गाइज अगर सेशन अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर करना है। एक बार चेक कीजिए तो ज़रा आपने इसको लाइक करा या नहीं करा। तो देखिए कल आपसे क्या पूछा था, अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 14 मार्च। पाई की वैल्यू ध्यान रख लो 3.14, तीसरा तो महीना और 14 इसकी तारीख हो गई। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया और इन सब क्वेश्चंस का क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया आपके crack EXAM एप्लीकेशन पे, वहीं पे आपको इनकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। crack EXAM एप्लीकेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, टेलीग्राम का लिंक भी आपको वहीं पे मिल जाएगा। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।